Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Himachal Pradesh में इलेक्शन के बाद जब सरकार बदली और कांग्रेस की सरकार Himachal प्रदेश में बनी तो सबको उम्मीद थी कि जो रोज़गार के मुद्दे पे उन्होंने इलेक्शन से पहले बात करी थी तो हमें रोज़गार देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि छः महीने सरकार बने हुए हो चुके हैं, तो क्या रोज़गार पे ऊपर बात हुई है या रोज़गार हमें देखने को मिले हैं, तो टोटली हम उसके ऊपर इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग करते हैं कि जैसे ही Himachal प्रदेश में सरकार बदली उसके कुछ दिनों बाद ही जो hpssc पेपर लीक मामला हमें देखने को मिला, उसके बाद क्या हुआ कि hpssc हमीरपुर को सस्पेंड कर दिया गया। उस टाइम पे सबने अप्रिशिएट करा सीएम साहब के इस फैसले को। फिर क्या होता है कि फरवरी 21 फरवरी को जो है वो 21 फरवरी 2023 को सीएम साहब ने जो है वो hpssc हमीरपुर को भंग कर दिया। और उस टाइम पे भी ज़्यादा मतलब क्रिटिसिज्म इस फैसले का देखने को नहीं मिला, क्योंकि उस दौरान कहा गया कि Himachal प्रदेश में दो तीन महीने, दो तीन मंथ में आपको जो है वो नई रिक्रूटिंग एजेंसी देखने को मिल जाएगी। और जिनको एक्सपीरियंस था उनको पता था कि ये नहीं होने वाला है। और उस तरह से मतलब क्या हुआ कि उस फैसले का जो नतीजा है वो आज देखने को मिल रहा है। Himachal प्रदेश में क्लास थ्री की सारी भर्तियां रुकी हुई हैं। इवन आप क्लास वन और क्लास टू के जो आपको रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं लगातार Himachal Pradesh public service commission Shimla की तरफ से, उनमें भी क्या हो रहा है, ज्वाइनिंग नहीं हो रही है। तो हर एक चीज़ को लटकाया गया है और इसका रीज़न आपको पता है कि ओपीएस है। और लगातार न्यूज़ में ये भी बना रहता है, हर दस दिन बाद आपको ये न्यूज़ देखने को मिल जाती है कि Himachal प्रदेश पे इतना लोन हो चुका है तो किस तरह से क्या होगा। और ये जो इन्होंने वादा करा था कि पाँच लाख रोज़गार देंगे, हर साल में एक लाख रोज़गार दिया जाएगा, तो मतलब ये वादा जो है वो झूठा साबित होता हुआ दिख रहा है। और अभी भी इतनी सारी पोस्टें अप्रूव होती हुई आपको दिखती हैं, लेकिन अब कब उनकी एडवर्टाइजमेंट होगी, क्या उनका प्रोसीजर है, उस हिसाब से चीज़ें लटकी हुई हैं। अगर आप 2022 की जो भी भर्तियां hpssc के माध्यम से हुई है, सारी भर्तियां इस टाइम पे लटकी हुई हैं। 42 पोस्ट कोड हैं जिनके रिजल्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या ज्वाइनिंग पेंडिंग है। उसके अलावा जो लास्ट एडवर्टाइजमेंट निकाली थी hpssc ने, उसके सारे पोस्ट कोड के एग्जाम पेंडिंग है। 2021 के मिड से लेके अभी तक जो भी पोस्टें अप्रूव हुई थी वो सारी पोस्टें लटकी हुई हैं। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस सरकार ने क्या करा कि कांग्रेस सरकार ने सत्ता में आते पहले तो रोज़गार जो भी करंट अंडर प्रोसेस पोस्टें थी उनको तो रोका ही रोका, लेकिन जो पिछले एक डेढ़ साल से पोस्टें अप्रूव हुई थी हर एक कैबिनेट में, उसका जो प्रोसीजर था वो मतलब रिक्रूटमेंट प्रोसेस थी वो अंडर प्रोसेस थी, तो उन सबको रोक दिया। तो आप मान के चल सकते हो कि हम दो साल पीछे चले गए हैं, सारी भर्तियां रुक चुकी हैं। नई पुरानी भर्तियां जब रुकती हैं तो नई भर्तियां भी हमें देखने को नहीं मिलती हैं और यही हमें देखने को अभी मिल रहा है।
भर्ती परीक्षाओं के रिजल्ट नहीं निकालने से बेरोजगार मायूस, तो ये तो आप लगातार न्यूज़ में देखने को आपको मिलता रहता है। अभी 11 मई को भी सीएम साहब ने कहा था कि सात दिन में आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएंगे, वैसा भी नहीं हुआ। अभी रिसेंटली लास्ट वीक भी आपने रैली देखी, उसके एक दिन पहले सैटरडे को आपको रिज़ल्ट देखने को मिल गया। वहाँ से क्लियर होता है कि सरकार की इंटेंशन ही नहीं है, वो प्रेशर के चक्कर में ताकि रैली ना देखने को मिले और ज़्यादा से ज़्यादा लोग शिमला ना पहुँचे, उसके चक्कर में क्या करा भी सैटरडे को रिज़ल्ट दे दिया ताकि आधे लोग ना आएँ और उनको ये उम्मीद हो जाए कि हो सकता है नेक्स्ट वीक हमें रिज़ल्ट देखने को मिल जाए। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो एक आपका नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं। उसके बाद क्यों रिज़ल्ट हमें कोई और देखने को नहीं मिला, बाईस पोस्टों पे आपने जो है वो रिज़ल्ट निकाल दिया। ऐसा तो नहीं है कि उन नौ पोस्ट कोड में कोई ऐसे पोस्ट कोड हैं जिनमें बहुत सारे पोस्टें हैं, उसमें और ऐसे भी पोस्ट कोड हैं जहाँ पे और भी कम कम पोस्टों वाले पोस्ट कोड थे, तो उसका रिज़ल्ट आप निकाल सकते थे। आपने पूरे एक वीक में एक रिज़ल्ट नहीं दिया, एक कोई नोटिफिकेशन नहीं निकाली, तो यहाँ से चीज़ें क्लियर होती हैं। और देखते हैं कि अब मुझे नहीं लगता, मुझे ज़्यादा उम्मीद इस सरकार से नहीं है, जिस हिसाब से पूरा जो है एटमॉस्फेयर बना हुआ है। बाकी आप भी इस चीज़ से जो है वो अवगत हो, आपको पता है, और बहुत सारे लोग हैं जो लगातार बताते रहते हैं कि ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। लगातार कैबिनेट में मीटिंग में पोस्टें अप्रूव की जाती हैं, जो रोज़गार के लिए जो रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट एजेंसी बनाने के लिए कमेटी बनाई है वो भी लगातार मीटिंग करती है, लेकिन कुछ भी ऐसी चीज़ें मतलब ऐसा मतलब लगता है ना कि कोई चीज़ कोई मतलब है, जो कमेटी है या सरकार है वो चाहती है कि हम ऐसा करेंगे, वो चीज़ यहाँ से हमें देखने को नहीं मिलती है। बाकी आपको क्या लगता है और आपका क्या पर्सनल ओपिनियन है वो भी आप लिख के बता सकते हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।